आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फूल गोभी की उन्नत खेती की A to Z संपूर जानकारी यानि कॉली फुलावर फार्मिंग के वारे में बात करने वाले हैं यदि आप early farming करना चाहते हैं फूल गोभी की या फिर late farming करना चाहते हैं यानि अंगेती फसल या फिर पच्छेती फसल करना चाहते हैं तो यह वीडियो उन युवा किषानों के लिए काफी important है जो प्राराब्मेक stage में है कि फूल गोभी की खेती किस प्रकार की जाती है या फिर करना चाहते हैं कितने प्रकार की कीट आती हैं तो बस आप इस वीडियो को end तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो पर आपको knowledge जो मिलने वाला है कूट कूट कर इस वीडियो पर knowledge भरा हुगा है और इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी से पोचने की जरूरत नहीं है कि फोल गोवी की एक्चुली में खेती किस परकार की जाती है तो इस वीडियो पर नकेबल हम A to Z जानकारी देने की कोशिश करेंगे बलकि बात करेंगे उन्नत किस्मों के बारे में लगने बाले कीट और नवारन यानि कितने प्रकार की कीट आते हैं कब आते हैं कैसे नियंतर पासकते हैं अधिक उत्पादन के लिए आवसक खादका सेडियूल इसके अलावा फंगस अटेक और नियंतरन अनुकूल टेंपरेचर और जलवायू इसके अलावा बात करेंगे खेत तैयार प्लांट जो डिस्टेंस होता है इसके अलावा लगवाग सभी जो आवसक टॉपिक होते हैं तो उन सभी टॉपिक को किलियर करने वाले हैं बस आपसे एक रेक्वेस्ट है छोटी सी इस वीडियो को आप लाइक के साथ आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और मैं तो कहता हूँ आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें बस आप इस वीडियो को एंड त देखिए फोल गोभी की एक यासी कौलीफ फिलावर जो फार्मिंग है एक यासी फसल है जो ठंडी और आध्र जलवायू काफी जरूरत पड़ती है यानि ठंडे जलवायू में इसकी जो फार्मिंग है काफी उप्योगत है और सफलता पूरबा कर सकते हैं लेकिन इसका अनु पर बरसात के लिए खेती कर सकते हैं ठंडी के लिए ठंडी और गर्मियों के लिए आप अक्टूबर और नवंबर दिसंबर महीने पर काफी वेस्ट है सफलता पूरबक आप फार्मिंग कर सकते हैं बात कर लेते हैं नरसरी तो देखिए किसान भायो 22-25 दिनों पर नरसरी तयार हो जाती है मैख्यूम 36 दिन से कम ही लगते है यानि 35-30 दिनों पर हमारी जो नरसरी पॉधु दी पत्रांस प्लांट के लिए अप्रेल, मई और जून खे महिने पर आप आसान इसे काफी अच्छा मुनावा ले सकते हैं और काफी रिक्वेस्ट करने के बाद या वीडियो बनाई जा रही है लोगडाउन के कारण अनुपलब्द कोंटेंट के बज़ाए के कारण आपको जो इस वीडियो पर फोटोग्राफिकल ही वीडियो देखने के लिए मिल पाएगी क्योंकि लॉक्डाउन के कारण सूटिंग नहीं हो पाई है तो इस कारण आपको जो वीडियो है केबल फोटोग्राफिकल ही वीडियो आपको मिल पाएगी तो उसके लिए I really sorry तो आपको आसर करते हैं इस वीडियो पर जो नौलिज देना हम चाह रहे है वो आप तक जरूर पहुंच पाएगा तो बात करते हैं नरसरी तैयार देखिए नरसरी आप दो तरीके से तैयार कर सकते हैं एक तो प्रो ट्रे आती है डिस्पोजल आती है मग आती है उससे तैयार कर सकते हैं एक दूसरे तरीके से कर सकते हैं मिट्टी पर सिंपल तरीके से क्यारिया बनाकर उपर पनी का जो तर कोपेट खाद आती तो एक एक वीजों को बोहाई करके एक मतलब गढ़्डे पर आप बोहाई कर सकते हैं इसके अलाबा नरसरी के व已經 ऊपड़ होता है अब डूं सेение मंडभ बना या फिर आप मिट्टी की क्यारी बनाकर यदि आप मिट्टी की नरसरी तयार करना चाहते हैं तो मिट्टी की क्यारी बनाकर आप एक फिट उंचाई मेर्ड बनाईए और उसके उबर प्लास्टिक की पन्नी से कबर कर दीजिए यानि धूप कम पड़े आम तोर पर नरसरी हलकी नमी हो यानि आम तोर पर जो हलकी नरसरी होती है जाड़ों के पास नमी बनी रहनी चाहिए यह दिया आप सिंपल तरीके से कर रहा है नरसरी तैयार तो 15 वाई 15 फिटकी नरसरी मतलब तैयार करने के लिए आप 2 कोईंटर कम से कम गोबर की खाद लीजिए और 5 किलोगराम ASASP सिंगल सुपरफासफेट लीजिए और 5 किलोगराम DAP से आप अच्छे तरीके से आप की जो नरसरी है वहाँ पर अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए और वुआई कर दीजिए और सीचाई कम मात्रा पर हल्की सीचाई कर दीदिये ताकि अच्छे तरीके से अंकुरन हो पाए तो मैंने आपको बता दिया दोनों तरीके से आप नरसरी तयार कर सकते हैं यदि नरसरी में कुई शमश्य आती है ये फंगस आती है तो ऐसी कंडिसान में आप मतलब मैंको जैप फंगिसाइट को मतलब इस परे जरूर करती रहें और यदि बात आती है बीज उपचार यानि सीट्स ट्रिक्मेंट की तो बीज उपचार करने से क्या होता है डंपिंग ओफ नहीं होते हैं और 100% अंकुरन होती हैं आँगे चलके बात करेंगे उननेत किस्मों के बारे हैं लेकन बात कर रहे हैं बीज उपचार तो धनू का एगरी टे का बीटा वैक्स पावर आता है उससे आप बीजों को उपचार जरूर कर सकती हैं इसकी अलाब बात करते हैं मिट्टी और टेंपरिचर रेतिली मिट्टी में अधिक पानी की और अधिक खाद की जरूरत पलती है वांकि आप काली मिट्टी, पीली मिट्टी, चिकनी दोबंट माटी यार पर सफलता पूरवग गोभी यानि फूल गोभी की उननत खेती आप सफलता पूरवग कर सकते हैं और मिट्टी यानि मिर्दा का pH 5.5 से 7.5 तक बढ़िया रहता है अगर जलबायू temperature की बात की जाए तो आपको पता है कि ठंडे जलबायू में काफी सफलता पूरवग फूल गोबी की खेती आप कर सकते हैं और यदि अगर exact देखा जा temperature तो 10 degree Celsius लेके 30 degree Celsius तक temperature में काफी सफलता पूरवग उननत तरीके से आप फूल गोबी की खेती कर सकते हैं बात करते हैं खेत तयार खेत तयार करते समय आप अंतिम जुताई पर 1-2 ट्राली गोबर की पकी हुई खाद या सड़ी हुई गोबर की खाद को आप अंतिम जुताई पर खेत में बिखेर कर रोटोवेटर से खेत को समतल करा देजिए या पर यदि आपके पास जैब कामपोस्ट नहीं है गोबर की खाद मुर्गी की खाद नहीं है तो आप क्या कीजिए रासानिक तरीके से भी तयार कर सकते हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आप और गोबी की खेती कर सकते हैं और इस वीडियो को देखकर आप रासान यानि सिंगल सुपर फासफेट को लगवख 150 किलो ग्राम आप पूरे खीते मिखेर कर सिंगल सुपर फासफेट जिसका तीन बोरी का प्राइज लगवख नौसोसे हजार रुपे में तीन बोरी ससी पूर स्ल कर रहती है अंगेती फसल के लिए आप थोड़ा रूटीन बताईए तो सिचाई की काफी ज़्यादा जरूरत पढ़ती है देखिए मतलब सर्दियों में कम सिचाई की जरूरत पढ़ती है साथ साथ आठाट दिन की अंतराल पर भी आप सिचाई करेंगे तब आप फोल गोवे की सफलता पूरवा खेती कर सकते हैं अब बात आती है सबसे इंपोटेंट सबसे अनिवार सबसे आवश्यक टॉपिक की यानि उन्नत किश्मों के बारे में इसा कुछ भी नहीं कि आपको कोई भी इंप्रूब बैराइटी जो भी उठाई उसको बारे में बताने बाला हूँ जो हम लोग के एरिया में जो आपके एरिया में काफी सफलता पूरवा काफी अच्छे से ग्रोइंग उपा जोत पादन देपाएंगी उन्ही बैराइटी के बारे में आपको बताने बाला हूँ तो अंगेती फसल हो या फिर पछेती फसल हो अरली फार्मिंग हो लेट फार्मिंग हो या फिर सर्दियों पर वरसात पर यदि आप इन बैराइटी को लगा कर काफी अच्छा मुनाफ़ा ले सकते हैं सेजेंटा कंपनी के कोली फ्लावर हाइब्रेड सी एफ एल आती है 6099 ये भी काफी एफ बन हाइब्रेड है इसका जो कलार है वाइट एकदम जो पूरी बैराइटी बतारा है पूरी बाइट है मतलब वाइट इनके फूल है तो जो सेजेंटा कंपनी की कोली फ्लावर और यह जो नरसरी तयार होने के बाद यह जो बैराइटी है सतर दिनों पर तयार हो जाती है हर्वेस्टिंग के लिए और इसका जो दस ग्राम का प्राइज है इसकी अलावा यदि बात की जाए मतलब फूल साइज की तो मेडियम फूल साइज आता है जो मार्केटिंग करने में कोई दिक्कत नहीं होती है इसके अलावा यूएस का एक रिस्ट्स डेवलो ग्यारा जीरो चार ग्यारा सुचार यह भी बढ़िया है इसका भी फूल का साइ जाता है दो किलो ग्राम से लेकि चार किलो ग्राम के बीच रहता है और यह है जो यूएस की एस डवलो ग्यारा सो चार यह लगभग 65 दिनों में तयार हो जाती हार्वेस्टिंग के लिए और इसका भी जो 10 ग्राम का पैक है लगभग 400 रुपे की आसपास उपलब्ध है इस का फूल का साइज डेल किलो ग्राम से लेकि दो किलो ग्राम का होता है इसकी अलावा बात करते हैं सेमिनीच की हाइब्रेड एकार्थी कॉली फ्लॉवर जो जिसका जो फूल का साइज होता है मिल्की वाइट होता है इसका जो प्राइज है 10 ग्राम का जो प्राइज है 300 रु हो जाता है लेकिन जो सेमिनीस की हाइबरेट कॉलिफ लॉवर आती है यानि गिरीजा यह 10 गराम का मैंने आपको बताई दिया कि 300 रुपे में उपलब्ध है और इसका फूल का साइज यह बढ़िया है तो मैंने चार वैराइटी के बारें बताया है चार वैराइटी में आप चारों मैंसे किसी का भी चायन कर सकते हैं और आप अंगेती फार्मिंग करने के लिए आसान इस इन वैराइटी का चायन कर सकते हैं हम लोग किया काफी इंप्रूब वैराइटी है इनका हम लोग करती आ रहा है फार्मिंग और काफी अच्छा उपा जुत पादन और इनकी फूल का size काफी white रहता है जो marketing में कोई भी दिक्कत नहीं होता है आंगे चलके बात करेंगे कि plant से plant distance कर देंगे तो फूल का size बड़ा हो जाता है और यदि distance कम कर देते हैं तो फूल का size कम रह जाता है तो इसकी बारे में हम आंगे बात करने वाले हैं बात करते हैं plant transfer हलकी खिर में नमी होना चाहिए और मतलब जहां भी आप plant transfer कर रहे हैं हलकी नमी होना चाहिए और जहां पर आपको plantation करना है बहाँ पर प्रती गड़्धे आपको 15-15 ग्राम एनपी के बार अबती सूला खाद को रोपाई करने से पहले हमको हलकी सिचाई करना है 15-15 ग्राम के हिजाब से 12-16 एनपी के खाद को देना है और हमको plantation कर देना है लेकिन plantation करने से पहले हमको एक वात याद रखना है कि कई परकार की फूल गो भी होती है कई परकार की फंगस आते हैं तो ऐसी कंडिसन में हमको क्या करना है किर्पया ध्यान से सुनिए रूपाई करने से पहले जब आप प्लांटेशन ट्रांसफर करते हैं तो प्लांट निकालिए नरसरी से और आपको क्या करना है आपको 10 लीटर पानी लेना है और 200 ग्राम आपको लेना है कार्मेंडर जिम फं रोट किसी प्रकार की रोट रोट की समस्चा देखने के लिए नहीं मिलेगी तो आप यहसे करेंगे प्लांट ट्रांसपर जो मैंने आपको प्रोसेस बताई है यानि घोल बनाकर कारवेंडर्जन फंगी साइट से घोल बनाकर यादि आप डूबो डूबो कर प्लांटेशन कर रहे यानि अंगेती फार्मिंग कर रहे हैं तो प्लांट ड्रंचिंग करना बहुत ही ज़रूरी होता है यानि अप्रेल माई पर आप खेती कर रहे हैं तो मैं आपको रेक्मेंडेट करूंगा कि आप 2-3 ड्रंचिंग प्लांट ड्रंचिंग ज़रूर करें प्लांट प्लान्टिसन कर दिया बिलांटिसन से दूसरी तीसर्य दिन आपको क्या करना है आपको 1000 लीटर पानी लेना है और पाँस सो ग्राम आपको एन् पी के घुलांसील खाद उननैस trek for 4 Storm में उसको लेना है प्लस 200 ग्राम गन्निका गोला लेना है इसके अलाबा 20 200 ग्राम हमको लेना है मैंको जैब एक तफंगी साइट को और 2 किलो ग्राम हमको लेना है हुमिक एसिट फर्टिलाइजर को जो खाद आती है ग्रेंडियूज फोम में इन सब इको घोल बनाकर हमको क्या करना है प्रती पौधे पर 100 मिली के हिसाब से एक-एक पौधे पर किसी भ क्या होगा कि जो आपको प्लांटेशन ठीक तरीके से आपका ग्रोईंग अच्छे तरीके से रूट पकड़ लेंगी इसको आपको तीन बार दोहराना है एक आपको दो से तीसरे दिन करना है प्लांट ड्रंचिंग मतला रोवबाई से और सेकंड ड्रंचिंग आपको करना ह ठीक तरीके से गिरोईंग उपा जोतपादन होगा यदि आप ड्रेपर खेती कर रहे हैं तो आप ड्रेपर भी छोड़ सकते हैं इसी घोल कर कोई दक्कत नहीं है अब बात आती है प्रती एकड पौधे की आवस्सकता तो आपको एक एकड पर बीस हजार से पच्चिस हजार पौधे की आवस्सकता पढ़ती है किर्पिया ध्यान दीजिए कई किसान भाई 15,000 पौधे एक एकड पर लगाते हैं तो कई किसान भाई 30,000 पौधे एक एकड पर लगा दीते हैं लेकिन जो सही डिस्टेंस एकुरेट है आपको 20,000 से 25,000 पौधे एक एकड पर लगाना चा ठीक तरीकी से growing हो तो मैं आपको एक ऐसी organic plant growth promoter के बारे में बताने वाला हूँ जो आप इस परे करके काफी ठीक तरीके से अपनी फसाल को growth कर सकते हैं आपको इसकेंडर पानी पर जब आपकी फसल पाच पन्दिन की हो ओर जब होगी बहुती बढ़िया तरीकिसे आपकी फसल गिरोथ होगी अब बात आती सबसें कीट नियंत्रन प्रकुप और पाय यानि कितने प्रकार कीट आते हैं कब पाते हैं उनको कैसे नहीं अंतरन कर सकती हैं तो काफी ध्यान से सुनिए यह मुक्रूब से कटर पहलार यानि कट हुआ इल्ली जैसे यानि रस चूसने वाले कीट डाइवन्ट वैक मोथ इसके अलाव तंबाकु इल्ली सेमी लूपर्स गोपकी मक्खी सफेद मक्खी और पत् भी नुक्षान पहुंचाते हैं यादी समय रहते हम नियंतरा ना करेंगे तो काफी जादा नुक्षान जीलना पड़ सकता है तो ध्यान दीजिए रस चूसने वाले यादी हमाई गोभी की फसल में पत्तो को चूसने वाले कीट यानि जिसे हम सकेंग पेश्ट बोलते हैं तो हमको क्या करना है उसका उपाय यह है कि इमीडा किलोरपेट 40% प्लास फिपरोनेल 40% यान 80% डबलूजी इंसेक्टिसाइट को 150 ग्राम एक एकड़ पर 200 लीटर पानी पर छलकाप करेंगे तो आसानी से रस चूसने वाले कीटों को आप नियंतरा ना कर सकते हैं इसकी अल पूल को खाने वाले इल्लियों को नियंतरन नहीं करेंगे तो जो हमारी फसल है काफी नस्ट के सांसांत बरवाद हो जाएगी तो ऐसी कंडिसन में इल्लियों को कंट्रोर करने के लिए मैं चार दबाईएं बता रहा हूं जो आपकी मार्केट में जो आपकी आसपास फटिल इमिटेट का एक आता है सुमी प्रेंपट नाम से कोई दवाई आती है जिसको 250 ml एक एकड़ की दर से 200 लीटर पानी में चलकाप करेंगे तो बढ़िया रेजल्ट मिलेंगी इसकी अलावा घर्डा कंपनी का किंग डोकसा इंसेक्टिसाइड आता है किंग डोकसा इंसेक्ट गाल सकते हैं 200 लीटर पानी पर या फर अधाम इंडिया या कंपनी का फ्लें थोरा इंसेक्टिसाइड आता है फ्लें थोरा का milhões एक एकल पर अग्नहें कर तो आप आसान इस इल्लियों को नियंतरा कर सकते हैं यदि आप यदि आप इन दवाईयों के साथ किरास करके कोई सबसे बड़ी जो समस्य आती है उसकी बारे में भी आपको बताने वाला हूं तो आप समझ ही गए होंगी कि इल्लियों का पिरकौप है तो आप आसानी से इनको इस परिकर करके नियंदर कर सकती हैं लेकिन एक समस्य और आती है जो आप गलती कोस्ट करने की कोसिस ना करें जैस किसी कंडिस揀 में हमको जो डोज मैंने आपको बताए है सीद है आधा करके छड़क्याब कर देना है एक्जाम परते desses के लिए मैंने कोई ड्योस कोा है न कोई बताया 100 ml तो आप 100 ml कोई फ़सा छोटी है गोबी फवसाल तो आप आधा मिक्स करके स्परीक करें तो आधा प्रिक कर सकते हैं तो आई होब एक्जांपल से आप समझ गया होंगी कोई फसल चोटी आवस्ता में होती है तो आप उसको आधा डोज को इस परेंगे तो कीटों को आप आसानी से नियंत्र कर पाएंगे और हमाई जो फसल है किसी परकार की कोई शमस्चा नहीं होगी इसकी अ बिलाइट से जौलवसा जैसे बूलते हैं ब्लेक इसके अलावा ऐंत्रेक के नौसे पाउडरी मिल्टीव डानी मिल्टीव डंपेंग और अप लीप इस पाउड्स एसे और भी कई परकार के फंगस आती हैं तो इनको कंट्रोल करने के लिए मैं तीन फंगी साइट के बारे बताने बाला हूँ बोरन की कमी के कारण पहले तो सुन लीजूए जो रेड जो राट आता है varon पहला है नो बोरन एक खात को भी देने हैं खात का सेडिदिल आंगे बताने बाला हूँ तो copper Tactical तो आप इस्प्रेग कर दीजी कोई दिकत की बात नहीं है अब बात आती है सबसे important खाद का schedule तो मैं वो आपको आवज़सक खाद का vertigation का schedule बताने बाला हूँ जो हमाई यूवक के शान है या जो already खेती कर रहे हैं तो उनके लिए भी यह useful है और जो already खेती कर रहे हैं तो इन खाद को दे कर कम से कम लागत पर भी वो फोल गोबी की कॉली फ्लावर की आसानी से फार्विंग कर सकते हैं तो कृपया ध्यान दीजिए रोपाई से जैसी हमाई फसल दस दिन की होती दस भी दिन की होती है तो हमको एन पी के घुलनसील खाद को 19-193 किलोगराम लेना है और 2 किलोगराम हमको हीवमक ऐसे डिव उत्खाद आती है फार्टिलाजर्स आती है उसको ड्रिप्प की सहाथा से छोड़ सकते हैं या फिर सिंपल तरीक ज़नों के पास दे कर आप स्प्रेंगलार सिचाई से भी नोजल की सहाथा से भी सिचाई कर सकते हैं या पर आप सिंपल तरीके से पानी को बहा सकते हैं इसके अलावा बात आती है जैसे हमाई फ़सल रोपाई से प्लांटेशन से 20 भी दिन की होती है तो हमको एन पीके घुलंजी खाद 12,60 जीरो खाद को लेना है 4 किलो ग्राम और 5 किलो ग्राम हमको लेना सुख्च पोल सकते प्लांटेशन से पानी चला देना है इसके अलावा जैसे हमाई फ़सल रोपाई से 30 भी दिन की होती है तो 3 किलो ग्राम हमको साल पर एक खाद लेना है और हमको 4 किलो ग्राम लेना है जीरो बाबान 34 एनपी के घुलंजी खाद को लेकर ड्रिप पर या फिर सिंपल तरीक से जड़ों पर देकर पानी चला देना है इसके अलावा किसान भाई उजैसे हमाई फ़सल लगवक 40 दिन की होती है तो हमको 10 किलो ग्राम हमको लेना है केल्सीय अम नाइट्रेड एक फ़टी लाजर्स और जिंक एक खाद लेना हमको 5 किलो ग्राम इनको लेकर ड्रिप पर छोड़ देना है या पर सिंपल तरीक से जड़ों के पास देकर पानी चला देना है इसके अलाबक किसान भायू जैसे हाई फसल 55 दिन की होती है तो हमको अंतिम खाद देना है 8 kg सिंगल सुपर फासफेट पाउडर बाली और 20 kg यूरिया लेकर इन खादों को देकर पानी चला देना है और हमको एनपी की खाद 13-43 को भी 4 kg लेकर मिक्स करके हमको जड़ों के पास या फिर ड्रेपर छोड़कर पानी चला देना है मैं एक बार और रिपीट कर रहा हूँ अंतिम खाद जैसे हाई फसल 55 दिन की होती है 8 kg हमको सिंगल सुपर फासफेट और 20 kg यूरिया इसके अलाबा 4 kg एनपी के 13-43 गोलन सील खाद को लेना है और हमको ड्रेपर या फिर सिं क्यां हो जाती है हार्वेस्टिंग के लिए अब डिपेंड करता है कि आप कौन सी विराइटी का चैन कर रहे हैं प्ट जो मैंने बैराइटी बताई है 60-70 दिनों पर मैघ्जिमम 75 दिनों पर आपकी जो कॉली फुलावर की फारविंग हार वेस्टिंग के लिए तैयार हो ज हमको fartigation करना चाहिए यह बात आप ध्यान पूराक शुन लिज़े हमारी गोभी की फसल में आवस्टता अनुशारी हमको fartigation करना चाहिए यानि कौन से पोस्टतों की कमी है उसके according की हमको fartigation करना चाहिए यादि हमाई फसल ठीक तरीके से हरी भरी है गिरोइंग ठीक तरीकी से हो रहा है तो जो फर्टिगेशन कम मातरा में करना चाहिए जो मैंने आपको डोज बताया फर्टिगेशन का उसको आप कम भी कर सकते हैं यदि आपकी फसल अच्छी हरी भरी है यदि आपकी फसल हरी भरी नहीं है यानि कहने के मातरा वे है कि आवस् से लान की भी दूरी आपको एक फिट रख सकते हैं इससे थोड़ा सा कम या थोड़ा सा जादा आप कर सकते हैं लेकिन जो डिस्टेंस मैंने आपको बताया है एक फिट लान से लान की दूरी और कतार से कतार की दूरी एक फिट बहुत ही बढ़िया है इसके अलाब बात करते ह खर्पतवार लियंधर्न तो खर्पतवार नियंधर्न की लिए सबसे वैस्ट है कि आप नीराई गोडाई दो लगभात को आप बाद से अब बात आती है जो हमाई लगभाग गोभी की फसल है देखिए 20 से 25 दिनों पर आप नरसरी तयार कर पाते हैं और लगभाग ट्रांस प्लांट से यानी रूपाई प्लांटीशन करने की बाद से हमाई फसल लगभाग 60 से 65 दिनों में तयार हो जाती है तो 80 नबी दिनों में या पूरी फसल तीर महीं ची अंदर अंदर खतम हो जाती है लेकिन कुछ फसल यह आसी बैराइटी होती है जो लंबा टाइम लेती हैं लेकन जो मैंने बैराइटी बताई है आप बैराइट पर स्पेसल ध्यान दीजिए क्योंकि जो फूल है इसका फूल का साइज जदा जनों में यह हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाती है और जब आप हार्वेस्टिंग कर लेते हैं तो उपर से पत्तों की छटाई करनी रहती है तो पत्तों की छटाई आप फूल से लागवा की तीन से चार सेंटीमीटर उपर से ही पत्तों की आप छटाई करनी चाहिए अधिक धूप पर जैसे अधिक temperature है motion परिबारतन हो रहा है और आपकी फसल 40-50, मतलब 50 दिन की है, 40-50 दिन की है, तो पत्तों को ऊपर से आप मोल्ड कर दीजिए और रबाल की साहता से उनको बांध भी देंगे, तो आपकी जो फूल है काली नहीं पढ़ेंगे, रंग भीहीन होंगे, तो ऐसा आप करेंगे, तो आप बहुत ही अच्छे तरीकी से फूल गोबी की फार्विंग कर पाएंगे, आपको एक समय लगभख जब आपकी फसल 40-45 दिन की हो, तो आपको एकदम बाइट फूल रखने के लिए बोरॉन को इस्प्री कर सकते हैं, जिसे बी 20 आती ह या फिर कॉपर ओक्सी किलोडाट फंगी साइट को भी इस परे करते रहेंगे, तो जो फूल है, आपके रंग बहीन नहीं होंगे, तेड़े मेड़े नहीं होंगे, सब का साइज एक सा आएगा, एनपी की घुलन सील खाद को मैंने बता दिया, इन खादों को देंगे, किसा इस परेख मेंगे लोगर बात application को वैदी तो किसान भाईयों बात की जा कि आवज सकता तो एक कर्ण में लगँबग 150 से 160 ग्राम सीट्स की आवशकता पड़ती है अब कई के संपाइप कम या फिर जादा डिस्टेंस करती हैं तो इसकी जो लेंद है इसकी जो डिस्टेंस से कम जादा की कारण सीट्स की रिक्वार्मेंट भी कम जादा हो जाती है लेकिन यदि आप नर्सरी तैयार करना है तो थोड़ा सा ज़ादा भी बीच की बॉए करने की कोश्चत करें कि ऑफ सीजन में थोड़ा सा अप्रेल माई और जून महिन और यदि आप जाना चाहते है तो नीम का काड़ा बना कर भी उसमें गौमूत्र मिला कर भी आप स्प्री करेंगे तो सपलतवा पूरबग आप खेती करके इंसेक्ट को कीटों को नियंतरन कर पाएंगे और इनिक तरीके से